नमस्कार, स्वागत है आपका Money9 में। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा prime time show money time, जहां आपको दिन भर की वो सभी बड़ी खबरें मिलती हैं जो जुड़ी हैं आपकी जेब से और आपकी जिंदगी से। मैं हूं वरुण। चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला। और आज की पहली खबर बहुत अच्छी है। अब करोड़ों लोगों को नहीं होगी बैंक जाने की जरूरत, बल्कि उनके घर पर खुद चलकर आएंगी बैंकिंग सेवाएं। कैसे होगा ये बताते हैं आपको। सत्तर साल से अधिक उम्र के करीब पांच करोड़ सीनियर सिटीजन्स और इतने ही दिव्यांग लोगों को जल्द ही उनके घर पर बेसिक बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध होंगी। वित्त मंत्रालय के डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज जल्द ही बैंकों के लिए इस संबंध में निर्देश जारी करने की तैयारी कर रहा है। निर्देश के मुताबिक सीनियर सिटीजन्स और दिव्यांगजनों के लिए कुछ निश्चित बैंक ब्रांचों के लिए डोर स्टेप बैंकिंग सर्विस उपलब्ध कराना अनिवार्य हो जाएगा। नाममात्र की यूजर फीस पर bank door step banking service की पेशकश करेंगे। डोर स्टेप बैंकिंग का आवेदन करने के लिए एक यूनिवर्सल फोन नंबर भी जारी किया जाएगा। दूसरी खबर थोड़ा परेशान करने वाली है, क्योंकि ओला, उबर, रैपिडो की ऑटो सर्विस पर रोक लग गई है। कर्नाटक ट्रांसपोर्ट विभाग ने ओला, उबर और रैपिडो को नोटिस जारी कर ऑटो सर्विस को अवैध करार दे दिया है। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने इन कंपनियों को तीन दिन के भीतर ऑटो सेवाओं को बंद करने के लिए भी कहा है। कई यात्रियों ने ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से इस बात की शिकायत की थी कि ये कंपनियां दो किलोमीटर से कम दूरी के लिए भी कम से कम सौ रुपये चार्ज कर रही हैं। दूसरी ओर बेंगलुरु में दो किलोमीटर तक की यात्रा के लिए कम से कम तीस रुपए का किराया तय है और उसके बाद हर एक किलोमीटर के लिए पंद्रह रुपए का चार्ज देना होता है। इन कंपनियों से टैक्सी में सफर करने वालों से भी सरकार द्वारा निर्धारित किराए से ज्यादा किराया न वसूलने के लिए कहा गया है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं जो है स्टार्टअप्स से जुड़ी हुई। स्टार्टअप्स के लिए सरकार अब आर्थिक मदद करेगी। सरकार ने स्टार्टअप के लिए क्रेडिट गारंटी योजना को अधिसूचित किया है। इसके तहत उन्हें एक तय सीमा का फ्री गारंटी, गारंटी फ्री कर्ज दिया जाएगा। डीपीआईआईटी ने कहा कि योग्य स्टार्टअप को छह अक्टूबर या उसके बाद स्वीकृत ऋण इस योजना के तहत पात्र होंगे। ये योजना स्टार्टअप को जरूरी बिना गारंटी के कर्ज देने में मदद करेगी। बैंक वित्तीय संस्थान एनबीएफसी, एआईएफ ऋण देने के लिए योजना के तहत पात्र हैं। यहां कवर की जा रही क्रेडिट सुविधा किसी अन्य गारंटी योजना के तहत कवर नहीं की जाएगी। चलिए अब आपको बताते हैं आज की बड़ी खबर। RBI जल्द लॉन्च करेगा डिजिटल करेंसी। जी हां, भारतीय रिजर्व बैंक ने शुक्रवार को डिजिटल करेंसी पर कंसेप्ट पेपर जारी किया है। इसमें RBI ने कहा है कि जल्द ही विशेष मामलों के लिए पायलट आधार पर digital rupee की शुरुआत की जाएगी।
केंद्रीय बैंक पिछले कुछ समय से सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी से जुड़े फायदे और नुकसान की समीक्षा कर रहा है और अब इसने इसे चरणबद्ध तरीके से लागू करने की रणनीति का खुलासा करना भी शुरू कर दिया है। अब खबर इंडियन ओवरसीज बैंक के ग्राहकों के लिए है। बहुत जरूरी खबर है, एफडी पर अब उन्हें ज्यादा फायदा होगा। ये फायदा कैसे होगा, चलिए आपको बताते हैं। इंडियन ओवरसीज बैंक ने दो करोड़ रुपए से कम वाली एफडी पर ब्याज दर बढ़ाने की घोषणा की है। बैंक ने विभिन्न अवधियों वाली एफडी पर मिलने वाली ब्याज दर में 35 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की है। इंडियन ओवरसीज बैंक सात दिन से लेकर दस साल की एफडी पर तीन दशमलव छह शून्य फीसदी से लेकर पांच दशमलव आठ पांच फीसदी तक के ब्याज की पेशकश कर रहा है। एक हजार दिन वाली एफडी पर बैंक सबसे ज्यादा छह फीसदी ब्याज दे रहा है। अगर आप नोएडा में रहते हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत जरूरी है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के आदेश का पालन करने के लिए गौतम बुद्ध नगर में रजिस्टर्ड एक दशमलव दो पांच लाख से ज्यादा पुराने वाहनों को परिचालन से बाहर कर दिया जाएगा। दिल्ली एनसीआर से 10 साल पुराने डीजल और 15 साल पुराने पेट्रोल वाहनों को बाहर करने का आदेश है। यूपी सरकार के आदेश के बाद जिला परिवहन कार्यालय ने पुराने वाहनों को चरणबद्ध तरीके से बाहर करने के लिए एक अभियान की शुरुआत कर दी है। विभाग ने 1 अक्टूबर से पुराने वाहन मालिकों से संपर्क करना शुरू कर दिया है। गौतम बुद्ध नगर में आठ लाख छब्बीस हजार से ज्यादा वाहन रजिस्टर्ड हैं। विदेशों से पैसे हासिल करने वालों के लिए अब हमारी ये अगली खबर है, बहुत महत्वपूर्ण खबर। आईसीआईसीआई बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए स्विफ्ट आधारित इनवर्ड रेमिटेंस को तेज और निर्बाध तरीके से पूरा करने के लिए एक ऑनलाइन सॉल्यूशन लॉन्च कर दिया है और इसका नाम है स्मार्ट वायर, जो एनआरआई और रेजिडेंट ग्राहकों को ऑनलाइन और पेपरलेस तरीके से इनवर्ड रेमिटेंस पूरा करने में मदद करेगा। आईसीआईसीआई बैंक देश का पहला बैंक है जो इनवर्ड वायर रेमिटेंस को हासिल करने के लिए तेज ऑनलाइन समाधान लेकर आया है। और आज की आठवीं खबर थोड़ा चिंताजनक है, क्योंकि आईएमएफ ने भी जता दी है अब मंदी आने की आशंका। जी हां, मंदी आने की आशंका। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ ने 2023 में ग्लोबल आर्थिक वृद्धि के लिए अपने पूर्वानुमान को एक बार फिर से घटा दिया है। उसने कहा कि 2026 तक विश्व अर्थव्यवस्था में 4 लाख करोड़ डॉलर तक की गिरावट आ सकती है। आईएमएफ की प्रबंध निदेशक क्रिस्टलीना जॉर्जीवा ने वैश्विक आर्थिक वृद्धि में गिरावट की आशंका जताई है। उन्होंने कहा कि चीजों के और खराब होने की आशंका अधिक दिख रही है। आईएमएफ प्रमुख ने कहा कि ग्लोबल लेवल पर मंदी से जुड़े जोखिम बढ़ रहे हैं। तेल निर्यातक देशों के उत्पादन घटाने से ग्लोबल इकोनॉमी पर दबाव और बढ़ने की आशंका है, जो पहले से ही उच्च महंगाई से जूझ रही है।
पावर ऑफ अटॉर्नी का नहीं अब दुरुपयोग हो सकेगा, क्योंकि सेबी ने नए निर्देश जारी किए हैं। और ये नए निर्देश क्या हैं, चलिए जानते हैं। बाजार नियामक सेबी ने ग्राहकों की तरफ से शेयर ब्रोकरों को दी जाने वाली पावर ऑफ अटॉर्नी का दुरुपयोग रोकने के लिए प्रतिभूतियों को गिरवी रखने से संबंधित demat debit and pledge instruction का दायरा बढ़ा दिया है। सेबी ने एक परिपत्र में कहा है कि मार्जिन कमाने के मकसद से प्रतिभूतियों को गिरवी रखने और उन्हें छुड़ाने से संबंधित डीडीपीआई का दायरा बढ़ा दिया गया है। इससे अब शेयर ब्रोकर ग्राहकों की तरफ से दिए जाने वाले पावर ऑफ अटॉर्नी का दुरुपयोग नहीं कर पाएंगे। सेबी ने कहा कि स्टॉक एक्सचेंजों, एक्सचेंज मंचों पर म्यूचुअल फंड का लेन देन और खुली बिक्री पेशकश में शेयरों की बिक्री भी डीडीपीआई के दायरे में शामिल होगी। चलिए अब आपको बताते हैं रोजगार से जुड़ी एक अच्छी खबर। अडानी समूह ने की है एक बड़ी घोषणा। अडानी ग्रुप ने राजस्थान में अगले पांच से सात साल में नवीकरणीय ऊर्जा समेत विभिन्न क्षेत्रों में पैंसठ हजार करोड़ रुपए का निवेश करने की घोषणा की है। इससे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से रोजगार के चालीस हजार मौके तैयार होंगे। इसके अलावा समूह राज्य में सीमेंट उत्पादन क्षमता को दोगुना करने के लिए सात हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगा। कंपनी ने हाल ही में अंबुजा सीमेंट और एसीसी का अधिग्रहण किया है। अडानी ग्रुप ने कहा कि राज्य की अन्य परियोजनाओं में जयपुर हवाई अड्डे को ग्लोबल लेवल की सुविधाओं वाला बनाना, पीएनजी और सीएनजी के आपूर्ति नेटवर्क का विकास और स्वच्छ ईंधन की उपलब्धता को तेजी से बढ़ाना भी शामिल है। चलिए अब हम आ गए हैं आज की आखिरी खबर पर, जो हीरो के इलेक्ट्रिक स्कूटर से जुड़ी हुई है। जी हां, हीरो की ईवी स्कूटर से जुड़ी हुई है। दोपहिया वाहन कंपनी हीरो मोटोकॉर्प ने इलेक्ट्रिक वाहन क्षेत्र में कदम रख दिया है और कंपनी ने शुक्रवार को अपना पहला ईवी यानी इलेक्ट्रिक स्कूटर वीडा वी वन पेश किया है। इसकी शुरुआती कीमत एक लाख पैंतालीस हजार रुपए है। इस ई स्कूटर के वीडा वी वन प्लस और वीडा वी वन प्रो नाम से दो मॉडल पेश किए गए हैं। कंपनी ने दावा किया कि वीडा वी वन प्लस एक बार चार्ज होने के बाद एक सौ तैंतालीस किलोमीटर तक चल सकता है, जबकि वीडा वी वन प्रो मॉडल एक सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। कंपनी नए शहरों में पहुंचने से पहले बेंगलुरु, दिल्ली और जयपुर में इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिक्री शुरू करेगी। तो ये थी आज की तमाम बड़ी खबरें, जरूरी खबरें और महत्वपूर्ण खबरें, वो खबरें जिनका आपकी जेब पर और जिंदगी पर होता है असर। ऐसी तमाम खबरों के लिए डाउनलोड करें Money9 के ऐप को, ताकि तमाम ऐसी जरूरी खबरें आप तक पहुंचती रहें। और सोमवार को नई खबरों के साथ फिर होगी मुलाकात। आप बने रहें Money9 के साथ और चलते चलते ये इन्फोग्राफिक जरूर देखिए।